उन लोगों से भले की उम्मीद कैसे की जाए जिनकी स्थापना करने वाले ही गलत हो। ऐसा हम नहीं कह रहे, बल्कि वाल्टेयर ने कहा था। पर उम्मीद है कि मानती नहीं। भले ही अफगानिस्तान में तालिबान के कब्जे के बाद वहाँ से हिंसा और जुल्म की कितनी भी तस्वीरें सामने आ रही हो, पर kashmir के नेता बराबर उनके समर्थन में बयान टपका रहे हैं। पीडीपी की चीफ कही जाने वाली Mehbooba Mufti ने अब कहा है कि तालिबान अब हकीकत बन चुका है, ये बात समझनी चाहिए। तालिबान को अफगानिस्तान में शरिया कानून से ही सरकार चलानी चाहिए। नमस्कार, रंग दे बसंती देखना शुरू कर चुके हैं आप, मैं हूं rajeev choudhary. यानी Mehbooba Mufti जी तालिबान को ज्ञान दे रही है, या कहो Mehbooba Mufti जी उस तालिबान को समझा रही है जिस तालिबान की सरकार में मदरसों से निकले तैंतीस मौलवी मुल्ला सत्ता संभालने जा रहे हैं और दर्जनों ऐसे लोग हैं जिन पर प्रतिबंध है, जो इनामी आतंकी है, जो कुछ पिछले बीस सालों से शरिया हुकूमत के लिए लड़ रहे हैं, जिनका सपना था अफगानिस्तान को इस्लामिक अमीरात बनाने का, जिनके ख्वाब थे कि महिलाएं घरों और बुरकों में कैद होगी, आठ साल की उम्र से लड़कियों को बुर्का पहनना अनिवार्य होगा, आधुनिक शिक्षा से दूर सिर्फ एक मजहबी मॉडल अपनाया जाएगा, लड़कियों की शिक्षा की वकालत करने वाली किसी पंद्रह साल की मलाला को गोली मार दी जाएगी, उस तालिबान को महबूबा ज्ञान दे रही है। यह सरासर तालिबान का अपमान है। हालांकि जो मानते हैं कि आसमानी किताब के अनुसार पुरुषों के मुकाबले महिलाओं में आधा भी दिमाग नहीं होता, खैर उनकी गलती भी नहीं, क्योंकि महबूबा जी ने उन्हें ज्ञान देकर ये सच साबित भी कर दिया। साथ ही नेशनल कॉन्फ्रेंस के चीफ Farooq Abdullah ने भी तालिबान का समर्थन किया है। यानी सबको उम्मीद है कि आगे आने वाले दिनों में धीरे धीरे तालिबों को मान्यता भी मिल जाएगी। और मिले भी क्यों ना, क्योंकि तालिबान कोई एक अफगानिस्तान में थोड़ा ही है। इस विचारधारा, इस मानसिकता के तो अनेकों देश है। वो वहाँ पहले से इस मॉडल को लागू किए बैठे हैं, कोई इंतजार कर रहा है, बस ये लोग अब कर रहे हैं। तुर्की वाला एर्दोआन खुद तुर्की को सातवीं सदी में ले जाने को आतुर है। इमरान खान अपने चुनाव में मदीने की छठी सदी का सपना बेच कर आया है। ईरान, अरब, यूएई, बहुत सारे देश में जिनमें शरिया हुकूमत लागू है, जहाँ नहीं है वहाँ जंग जारी है, और भारत जैसे देशों में इसके सपने देखे जा रहे हैं। लेकिन सवाल ये नहीं है, सवाल है कि चाहे महबूबा हो या Farooq Abdullah, ओवैसी हो या कोई जावेद, कोई मुनव्वर हो, ये सब वो लोग हैं जो अपने बच्चों को हाई प्रोफाइल लाइफ, आधुनिक सुविधाएं, विदेशों में अच्छी पढ़ाई देते हुए और बाकी के गरीब मुसलमान के बच्चों के लिए शरिया हुकूमत, मदरसे, इस्लामिक कानून चाहते हैं। यानी अपने बच्चों को किताब और गरीब मुसलमान के बच्चों के हाथ में पत्थर और हथियार देने को उकसाते हैं और तालिबान के मॉडल की तारीफ करते हैं।
आखिर इन्हें भी मदरसे, ये शरिया कानून, ये बुरके किसके लिए चाहिए? अपने बच्चों के लिए या गरीब मुस्लिम बच्चों के लिए? दरअसल ये सवाल हम नहीं बल्कि खुद कुछ समय पहले पूर्व आतंकी और अलगाववादी नेता हाशिम कुरैशी के बेटे जुनैद कुरैशी ने एक वीडियो संदेश के जरिए उठाते हुए कहा था कि इनके बच्चे कोई लेखक है, कोई डॉक्टर है, कोई सरकारी नौकरी में है, नेता है, कलाकार है, संगीतकार है, पायलट है, इंजीनियर है, अपने बच्चों से कहते हैं महफूज रहो और दूसरे के बच्चों को देश के खिलाफ लड़ाते हैं।
At the end, Burhan Wani met his inevitable fate. Could have been a doctor, an engineer, a writer, a poet, an actor. Picking up guns is not the way which will get us somewhere. One Burhan Wani died today, another will die tomorrow. The Kashmiri youth need to understand and need to ask this question to these leaders. If jihad, if this gun is so pious, why don't you pick it up? Why don't your children pick it up?
Junaid Qureshi ने जो सवाल उठा था वो कितना सही है, अगर देखा जाए तो kashmir के युवाओं को हमेशा भड़काने वाली महबूबा की बेटी इल्तिजा इकबाल और इर्तिका इकबाल के बारे में बताया जाता है कि इल्तिजा लंदन के भारतीय हाई कमीशन में अफसर के तौर पर पोस्टेड है, जबकि छोटी बेटी अपने मामा के साथ मायानगरी मुंबई में रहती है और फिल्मों में कैरियर बनाना चाहती है। अब महबूबा को शरिया हुकूमत चाहिए, शरिया में संगीत फिल्म पर फतवा है, तो महबूबा पहले अपने घर में शरिया हुकूमत लागू करे, फिर आगे दूसरों को ज्ञान प्रदान करे। ऐसे ही kashmir के युवाओं को आतंक की भट्टी में झोंकने वाले पाकिस्तान के समर्थक अलगाववादी नेता मरहूम सैयद अली शाह गिलानी, जिनका कई दिन पहले इंतकाल हो गया, उनका कुनबा भी शानदार लाइफ जी रहा है। उनके दो बेटे हैं, छह बेटियां हैं, पोते हैं, पोतियां हैं, सब लग्जरी जीवन जी रहे हैं। जब हजारों कश्मीरी बच्चे गिलानी द्वारा स्कूल जाने का बायकॉट करने के आह्वान के बाद घर बैठे थे, तब नईम की बड़ी बेटी गिलानी की पोती ने अपनी स्कूल परीक्षाएं दी थी। साथ ही एक पोती एयरलाइंस कंपनी में क्रू मेंबर के तौर पर भी काम करती है। इसके अलावा कुछ समय पहले गृह मंत्रालय ने उन अलगाववादी नेताओं की एक लिस्ट जारी की थी जो kashmir में आतंक को बढ़ावा देते रहे हैं। इनमें वहीदत इस्लामी से जुड़े निसार हुसैन, इनका बेटा और बेटी ईरान में रह रहे हैं, बेटी ईरान में नौकरी करती है, दूसरा बिलाल लोन की बेटी ऑस्ट्रेलिया में पढ़ रही है। इसके अलावा तहरीक हुर्रियत के चेयरमैन अशरफ सहरई, इनके दो बेटे हैं, बड़ा बेटा खालिद, दूसरा आबिद, सऊदी अरब में नौकरी करते हैं। और एक है आमिर जमात के जीएम भट्ट, इनका बेटा भी सऊदी अरब में डॉक्टर है। इसके अतिरिक्त दुख्तरान मिल्लत की आसिया अंद्राबी, इनके भी दोनों बेटे विदेश में हैं, एक मलेशिया में पढ़ाई कर रहा है, दूसरा बेटा ऑस्ट्रेलिया में पढ़ाई कर रहा है। इसके अलावा मोहम्मद सफ़ी रेसी, ये डीपीएम के कुछ हैं, इनका बेटा अमेरिका में पीएचडी कर रहा है। तहरीक हुर्रियत के अशरफ लोया, इनकी बेटी पाकिस्तान में मेडिकल की पढ़ाई कर रही है। और जहूर गिलानी, मरहूम गिलानी के दामाद, इनका बेटा सऊदी अरब में एयरलाइंस में काम करता है।
ऐसे ही kashmir को सुलगाने वाले हुर्रियत के चेयरमैन मीर वाइज उमर फारूक की पत्नी सीबा मशदी अमेरिका मूल की है, जो अपनी बेटी के साथ अमेरिका में रहती है। फारूक की बहन राबिया फारूक अमेरिका में डॉक्टर है। मुस्लिम लीग के मोहम्मद यूसुफ मीर की बेटी पाकिस्तान में मेडिकल की पढ़ाई कर रही है। इसके अलावा ये जाना पहचाना चेहरा है यासीन मलिक का, जो kashmir के अंदर इस्लामिक ड्रेस, बुरके, सरिया हुकूमत की पैरवी करता है। लेकिन इसकी पाकिस्तानी पत्नी Musala Hussain London School of Economics से ग्रेजुएट है और यूरोपीय परिधान ही पसंद करती है। मुसैला के पिता ए एम हुसैन पाकिस्तान के जाने माने इकोनॉमिस्ट है और उनकी माँ पाकिस्तान की पार्टी मुस्लिम लीग की महिला मोर्चा की अध्यक्ष है। इसके अलावा हुर्रियत नेता गुलाम मोहम्मद सुमजीन का बेटा जुगनू दिल्ली रहकर अपनी पढ़ाई कर रहा है। उसे छोटी आयु में ही दिल्ली ये कहकर रिश्तेदारों के घर भेज दिया था कि kashmir की फ़िज़ा ख़राब है। ये फ़िज़ा किसने ख़राब की, क्यों की, किसके इशारे पर हुई, ये सवाल उनके बच्चे ना उनसे पूछते और न ये बताते। हाँ, कश्मीरी नौजवान जुनैद कुरैशी ने अलगाववादियों से ज़रूर सवाल पूछे थे कि यदि हथियार उठाने ज़रूरी है तो फिर अलगाववादी अपने बच्चों को बंदूक क्यों नहीं थमाते, क्यों अपने बच्चों को थोड़ा सा बड़े होते ये लोग kashmir से बाहर भेज देते हैं। मरहूम गिलानी हो या हिजबुल सरगना सलाहुद्दीन या फिर दुख्तरान मिल्लत की आसिया अंद्राबी हो, आज तक इनके बच्चे किसी प्रदर्शन में न तो शामिल हुए, न पत्थर उठाए, न आतंकी बने। जब kashmir इनकी कलुषित मानसिकता की भट्टी में जलता है तभी अपने बच्चों को kashmir से बाहर भेज देते हैं या इनके बच्चे विदेशों में आराम फरमा रहे होते हैं और ये यहाँ भोले भाले कश्मीरी परिवारों को भड़काते हैं, लड़ाते हैं, उनकी मौत पर अपना राजनीतिक रोटी सेकते हैं, को जश्न मनाते हैं। ऐसे ही एक दुख्तरान मिल्लत की फरीदा महिला अलगाववादी नेता के रूप में प्रसिद्ध है, कश्मीरियों को भड़काने में अग्रणी भूमिका में रहती है, लेकिन इनका बेटा रूमा मकबूल साउथ अफ्रीका में डॉक्टर है। हुर्रियत के प्रवक्ता एजाज अकबर का बेटा सरवर याकूब पुणे में रहकर मैनेजमेंट की पढ़ाई कर रहा है। यही नहीं, इसके बाद शेष भारत के उन मुसलमान नेताओं पर भी गौर करें जो हमेशा मुसलमानों को शिक्षा की मुख्य धारा से हटाकर उनके लिए राजनीतिक स्तर पर मदरसे की मांग करते हैं, उन सब के बच्चे भी विदेशों में पढ़ते हैं। या फिर भारत में ही ऊंचे पदों पर विराजमान हमेशा मुस्लिमों के लिए शरीयत या फिर अन्य इस्लामिक कानूनों को मांगने वाले, थोपने वाले ओवैसी ने खुद विदेश से शिक्षा हासिल की। क्या आज गरीब मुस्लिम इनके पैंतरों को नहीं समझ पा रहा है कि किस तरह ये लोग मजहब का नाम लेकर उनके बच्चों के भविष्य खेल रहे हैं? आखिर ये तालिबान, ये मदरसे, ये शरिया हुकूमत, ये बुरके, ये सारा तामझाम सिर्फ गरीब मुसलमानों के लिए ही क्यों है? और अगर है तो इससे मिलता क्या है? क्या बहत्तर हूर के लिए किसी मौलवी ने आज तक खुद को उड़ाया? ऐसे कई सवाल जिनके जवाब नहीं मिलते। अगर आज महबूबा और फारूक को शरिया हुकूमत और तालिबान से इतना प्रेम है, इतना लगाव है, तो अफगानिस्तान में खाली पड़े बंगले पचास पचास हज़ार में बिक रहे हैं, उनमें आराम फरमाए और तालिबान के साथ शरिया हुकूमत के मजे ले, जश्न मनाए, पर अपनी मानसिकता से भारत के गरीब मुसलमानों के घर ना जलाए।